आज के इस वीडियो में ना ऐसी चाय, ऐसी काढ़ा के बारे में आपके साथ मैं शेयर करने वाली हूँ ना कि आप जो विंटर का मौसम अभी स्टार्ट ही होने वाला है तो आप उसमें अगर विंटर भर सारे विंटर अगर ये चाय पी लेंगे ना तो आपको थोड़े से भी डॉक्टर के पास में जाना नहीं पड़ेगा। जी हाँ, सर्दी खांसी वो तो एकदम भी आपको नहीं होगा। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। तो आज मैं सबसे पहले अपने गार्डन में आ गई हूँ। जी हाँ, ये मैंने बालकनी में कुछ लगा दिया था पौधा, जैसे कि ये हो गया तुलसी का पौधा मैंने लगा दिया था। ये बहुत ही जो काम वाले पौधे होते हैं ना वो मैं लगा देती हूँ। तो ये तुलसी का पौधा मैंने लगा दिया था। देखिए तुलसी के दो लीव्स मैंने ले लिए हैं, यहाँ पे तुलसी के पत्ते ले लिए हैं। और ये मैंने करी लीव्स लगाया था, पर ये जो है ना ये ऑलरेडी मुरझाया ही हुआ था, तो फिर भी देखते हैं दो तीन दिन में अगर हो जाए ये ग्रो। और यहाँ पे देखिए नीम के पौधे मैंने लगाए थे, ये बहुत ज़्यादा छोटे छोटे थे, पर मैंने लगा लगाया ना जब, तो देखिए तीन चार दिन में ये ग्रो होना स्टार्ट हो गया माशाअल्लाह। और यह एलोवेरा है और ये मैंने नयन तारा इसको इसको हम लोग मतलब कि बंगाली में बोलते हैं, तो ये पौधा भी लगा दिया था। ये भी जो है ना बहुत ही अच्छा होता है जैसे शुगर पेशेंट के लिए। तो चलिए अब जो है ना बनाना स्टार्ट करते हैं। तो इसके लिए क्या क्या इंग्रेडिएंट की ज़रूरत है, सबसे पहले ले लेना है हम लोगों को यहाँ पे अदरक। जी हाँ, छोटा सा मैंने अदरक ले लिया है। और जो मैंने बताया था तुलसी का पत्ता, वो मैंने थोड़ा टू पीस ले करके इसे वॉश करके ले लिया है। उसके साथ में हम लोग ले लेंगे एक एक इंग्रेडिएंट को ना अच्छे से देख लीजिए। तेज़ पत्ते थोड़ा सा ले लीजिएगा, तेज़ पत्ते के जो I mean पत्ते होते हैं ना उसे आधा ले लेना है, ज़्यादा मत लीजिएगा। और ये लौंग मैंने ले लिया, दो पीस लौंग ले लेना है यहाँ पे। और उसके साथ ही साथ हम लोगों को ले लेना है यहाँ पे देखिए दालचीनी। दालचीनी भी थोड़ा सा टुकड़ा लीजिएगा, क्योंकि यहाँ पे मैं दो कप बना रही हूँ ना, तो उसी क्वांटिटी में मैं सारे चीज़ को ले लूँगी। तो थोड़ा सा दालचीनी ले लिया। और ये जो जायफल है ये भी ज़रूर से ज़रूर लीजिएगा, ये ना सर्दी खांसी के लिए बहुत ही अच्छा होता है, तो ये भी ले लीजिएगा। तो अब हम लोगों को कैसे इस आ, मतलब कि इस काढ़े को मैं कैसे बनाऊंगी, तो चलिए अब बताती हूँ मैं। तो सबसे पहले ना एक आपको देगची में जिसमें आप चाय वगैरह बनाते हैं ना उसमें पानी ले लीजिएगा। तो नाप करके जितना कप आपको बनाना है ना उतने ही कप ले लीजिएगा पानी। पानी लेने के बाद सभी को ना थोड़ा सा आपको ये करके देना है, जैसे कि ना मैश कर देना है, I mean थोड़ा सा क्रश करके इसमें देना है सारे इंग्रेडिएंट्स को, तो तभी इसका जो जूस है, इसका रस जो है ना बहुत ही अच्छे से निकलेगा। तो सारे इंग्रेडिएंट को ना अच्छे से थोड़ा सा क्रश करके इसमें जो है ना डाल देना है।
और वन बाय वन सभी इंग्रेडिएंट्स को डालने के बाद मैं आपको बताती हूँ, बस आप वीडियो में बने रहे और ये ज़रूर से ज़रूर ट्राई ट्राई कीजिएगा, क्योंकि मैं ना आ, हर साल एवरी ईयर मैं विंटर में ना अपने बच्चों को ये देती हूँ काढ़ा बनाकर। इससे सर्दी खांसी बिल्कुल भी नहीं होता है। और इवन हम लोग भी जो बड़े हैं ना, हम लोग, मैं और मेरे हस्बैंड, हम लोग भी ये पीते हैं काढ़ा। उसके बाद अदरक को इस तरीके से कूट करके इसमें डाल देना है। तो ये ज़रूर से ज़रूर आप बताइएगा मुझे, अगर अभी भी आपको सर्दी खांसी ज़ुकाम कुछ भी है ना तो ये कंटिन्यू ये काढ़ा को ना दो बार दिन में, अगर ज़्यादा है तो तीन बार और नहीं तो दो बार ये काढ़ा को बना कर के पिए, इंशाअल्लाह बहुत जल्दी रिलीफ मिलती है। और अगर बना कर के पीने के बाद अगर वीडियो जो है ना आज का जो आ, मैंने रेमेडीज़ बताया ना अगर अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। उसके बाद देखिए मैंने इसे चढ़ा दिया था इंडक्शन में, तो इसे अच्छे से बॉयल होने तक हम लोगों को वेट करना है। पहले हाई फ्लेम में बॉयल करना है। तो इसमें ऐड कर देना है चीनी। अगर चीनी आपको अवॉइड करना है, जैसे कि अगर शुगर पेशेंट वगैरह है ना तो चीनी अगर नहीं खाना चाहते हैं, अवॉइड करना है, तो आपको इसकी जगह ना आप हनी भी ले सकते हैं। अब पाँच मिनट तक इसे अच्छे से हम लोगों को हाई फ्लेम में बॉईल कर लेना है। जी हाँ, हाई फ्लेम में ही बॉईल कीजिएगा। और ये भी बता दूं, आपकी अगर गार्डन वगैरह है ना, या फिर आपके बालकनी है, या बालकनी भी नहीं है, अगर खिड़की भी है ना विंडोज़ में, आप थोड़ा बहुत इस तरीके का अगर प्लांट लगा देंगे ना तो ये बहुत अच्छा होता है। और थोड़ा सा इसमें मैंने ऐड कर दिया था चाय की पत्ती। जब पाँच मिनट अच्छे से बॉयल हो जाए उसके बाद आप चाय की पत्ती ऐड कीजिएगा। और चाय की पत्ती ऐड करने के बाद भी हम लोग पाँच मिनट इसे अच्छे से हाई फ्लेम में जो है ना बॉईल कर लेंगे। और जब ये अच्छे से बॉयल होकर के एक कलर आ जाएगा ना इसमें, तो फ्लेम को फिर हम लोग लो कर देंगे। और लो फ्लेम में हम लोगों को फिर से थोड़े देर तक अच्छे से इसे पका लेना है। देखिए जो फ्लेम जो है ना बिल्कुल भी लो कर देना है। और इसे अब हम लोग कम से कम वही तीन से चार मिनट तक फिर से इसे बॉईल कर लेंगे। तो उसके बाद मैं आपको बताती हूँ। और इसका टेस्ट भी अच्छा रहता है, ऐसा नहीं कि काढ़ा मैं बोल रही हूँ तो इसका टेस्ट अच्छा नहीं रहता, नहीं, इसका टेस्ट भी जो है ना बहुत अच्छा रहता है। बच्चे भी इसे खाना बहुत पसंद करते हैं, पीना पसंद करते हैं। तो आप लोग जो है ना ये ज़रूर से ज़रूर ट्राई करें, मैं रिक्वेस्ट करती हूँ ये ज़रूर से ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और जब अच्छे से बॉयल हो जाने के बाद फ्लेम को कर देना है बंद। और बंद करने के बाद ना इसे मैं पोर कर लूँगी। इसे मैं आ, क्योंकि दो कप बना रही हूँ ना, तो दो कप में जो है ना इसे मैं डाल दूँगी। और डालने के बाद सर्व कर देना है और एंजॉय कीजिए। आपको अगर सर्दी खांसी नहीं भी है ना तो बरसात के मौसम में या ठंडे के मौसम में ये ज़रूर से ज़रूर पिए, सेहत के लिए भी बहुत अच्छा होता है। तो कैसा लगा आज का वीडियो प्लीज़ कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। तो फिर मिलते हैं इंशाल्लाह किसी नेक्स्ट टिप्स एंड ट्रिक्स के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, take care and bye bye friends. और प्लीज़ प्लीज़ दुआ में ज़रूर याद रखिएगा और लाइक शेयर सब्सक्राइब भी कीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।